दोस्तों भारत के पास दुनिया का सबसे बड़ा वर्कफोर्स है इसमें सबसे ज़्यादा संक्या युवाओं की इस युवा वर्कफोर्स को कौशल प्रसिक्षन देकर फ्यूचर के लिए तैयार किया जा सकता है किसानों की आयद दुगनी करने और ग्रामेन अर्थ वैवस्था को गती देने के उद्देश को पूरा करने के लिए बास आजीविका और रोजगार पैदा करने में महत्पुन भूमिका निभाता है खेती किसानी की दुनिया में हरे बास को ग्रीन गोल्ड कहा जाता है क्यूंकि इसकी खेती से सोने जैसा ही प्राफिट होता है इसमें मेहनत बहुत कम है और कमाई बहुत ज़्यादा अब बास से बनी चीजों के इस्तिमाल के कारण बेंबो आर्ट एंड क्राफ्ट देश में 20 लाग से अधिक लोगों को रोजगार उपलब्द करा रहा है इस क्षित्र में रोजगार और स्वारोजगार के अफसरों को देखते हुए कौशल विकास और उद्डम शिलिता मंत्राली की निगरानी में एग्री कल्चर इसकिल काउंसिल आफ इंडिया द्वारा कौशल प्रशिक्षन दिया जा रहा है आज मोबाईल वा इंटरनेट जैसे हाई टेक कम्यूनिकेशन लुगों की पहली जरूरत बन चुके हैं इससे मोबाईल उपभोगताओं की संख्या में लगातार वृध्धी हो रही है देशी नहीं बलकि पूरे विश्व में ये इंडस्ट्री टीजी से विकास कर रही है जिसकी वज़ा से युवाओं के लिए इस क्षित्र में करियर के नए मौके सामने आ रहे हैं घर हो ये दफतर हर किसी को वेल डेकॉरेटेड ही पसंद आता है जब बात डेकॉरेशन के आती है तो सबसे पहले दिमाग में कलरफुल पेंटिंग का ख्याल आता है जब से इंटीरियर डिजाइन का प्रचलन बढ़ा है पेंटिंग के गदर और बढ़ गई है यही वजह है कि बीटे दसवर्शों में पेंटिंग इंडस्ट्री लगबग 18 फीसदी की दर से बढ़ रही है और आज इसका बाजार लगबग 2 बिलियन डॉलर का हो गया है जिसकी वजह से इस क्षित्र में मेनुफैक्चरिंग से लेकर एप्लिकेशन तक में स्किल्ड लोगों की जरूरत होने लगी है देखिए हर चनिवार सुभा 9 बजे आग की बात डीप राज राना के साथ फिर दूर्दक्षन पर इस कारिक्रम के प्रायोजक है कौशल भारत कुशल भारत